वेलकम बैक नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आफ सभी का स्वागत है हिंदी साहित्यमें और हिंदी स्थमें नेट जीरप के सिले बस में लगा हुआ है मात्रिकी मूर्थी उसका अध्यान हम करेंगे वाका नाच करेंगे लेखाका स्रिराम्बरिक बेनिपुरी यहां I x 10, यानि की unit 1, जिसमें कि अदन कसी अन्य गद्र विधा हैं लगा हुआ है, उसके तहत है, और यहां आ आपका रिखासचे इतर है, कौन से विधा है, रिखासचे इतर हैं, जिसे सब्ध संगरह, चित्र सब्द संगरह के नाम से भी जाना जटा है, ठीक है, सब्द चित्र सं अंग्रह के नाम से भी जाना जाता है चलिए शुरू करते हैं आप सभी यह दिन नए हैं या फिर पूराने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो कर लिजिए बाकी सुरू करते हैं लाइक सेयर करना भी ना भूलिए देखिए नमीन संस्क्राण की जो बात है उसक की मूरते सोने की मूरते सिद्धुई छा साल में इसके साथ हजार प्रतियां बेग चुकी इस नवीन संस्क्राण में एक मूरत और जोड़ दी गई है रजिया क्रम में भी कुछ परिवर्तन किया गया है और पाठ में भी इसे आदि से अंततक मतलब सुरुवात से अंततक सचि सब्सक्राइब कर दिया गया है क्या मैं आसा करूं इस नए रूप में यह और भी पसंद की जाएगी गंगा दसाहरा के दिन 1903 या 1903 लिखा है ठीक है बहुत लोगों को जो हिंदी में लिखा है वह समझ में भी नहीं आता कि 9 कैसे लिखते हैं ठीक है नव एसर लिखा जात लिखक है खोद उनका यह कथन है तो उनका कथन भी दिया जा सकता है अब देखते हैं इनकी क्या है इनके बार इन्होंने क्या मतलब कहा है भूमिका में जिसे की कई अन्य नामों से भी जाना जाता है तो भूमिका में इन्होंने क्या कहा है उसको आई यह देखते हैं कब भी आप गाउं की ओर निकले होंगे आपने देखा होगा किसी बढ़ या पीपल के पेड़ के नीचे चबूतरे पर कुछ मूर्ते रखी हैं माटी की मूर्ते यह मूर्ते ना इनमें कोई की खबसूरती है नरंगी नी है फलता बहुत ध्या ग्रीक रोमन मूर्तियों के हम सैदाई यदि उनमें कोई दिल चस्पी न ले उन्हें देखते ही मुह मोड ले नाक्सी कोड ले तो अचरच की कौन से बात क्या समझ गए जैसे बुद्धा और ग्रीक यह सब मूर्तियां हम लोग मून नाक्सी कोड लेंगे किन्तों इन कुरू बदसकल मूर्तों में भी एक चीज है साय दूसर हमारा ध्यान नहीं गया है वह जिन्दगी यह माटी की बनी है माटी पर धरी है इसलिए जिन्दगी के नजदीक है जिन्दगी से सराबूर है क्योंकि क्यों तत्तों से मिलके हमारी जो है शरीर बना है तो उपंच तत्तों में जाके बिलीन भी हो जाती है यह मूर्ते ना तो किसी आस्मानी देवता की होती है न अवतारी देवता की गाउं के ही किसी साधार ब्यक्ती मिट्टी के पुतले ने किसी और साधार और लवकिक धर्म के कार सुनती हैं, खोस होती हैं, नाराज होती हैं, खोस होई संतान मिली, अच्छे फसल मिली, यात्रा में सुख मिला, मुकदमे में जीत मिली, इनकी नाराज की बिमार पढ़ गए, महामारी फैली, फसल पर ओले गिरे, घर में आग लग गई, तो अब देखते ही हैं कि गाउं में नाराज हो गए, तो यह होगा कि बिमार हो गया, महामारी हो गया, ओला पढ़ गया, घर में आग लग गई, बरबाद हो गया, यह जिंदगी के नजदीक ही नहीं हैं, जिंदगी में समाई ही हुई हैं, इसलिए जिंदगी के हर पुजारी का सिर इनके नजदीक आप ही आप जुका है बहुत धार ग्रीक रोमन मूर्तियां दर्शनी हैं बंदनी हैं तो माठी की ये मूर्ते भी उपे छड़ी नहीं है आप से हमारा निवेदन सिर्फ इतना है कि इसका भी सम्मान किया जाए आपने राजा रानी के कहानियां पढ़ी है रिसी मुनी की कथाएं बाची है नाइको और नेताओं के जीवनियों का अध्यन किया है वे कहानियां वे कथाएं वे जीवनियां कैसी मनुरंजा कैसी प्रोजवल कैसी उस्सावर्धक हमें दिन दिन उनका अध्यान मनन अनुसिलन करना ही चाहिए किन्तु कि आपने कभी सोचा है आपके गाउं में भी जवल और उस्सावर्धक नहीं है किन्तु सकुंतला वसीष्ट सीवाजी और नेताजी पर मरने वाले हम अपने गाउं की बुधिया बाल गोविन भगवाद बलदेव सिंग और देव की और देखने के भी भुर्सत कहां पाते हैं तो इनी पे तो इनकी लिखे गई कहानिया है माठी की मूर्ते छोटे छोटे पार्ट में छोटे छोटे कितने बारे पार्टों में हाजारी बाग सेंट्रल जेल के एकांत जीवन में अचानक मेरे गाउं और मेरे ननिहाल के कुछ ऐसे लोगों की मूर्ते मेरी आखों के सामने आकर नाचने और मेरी कलम से चित्रण की याचना करने लगी यानि लिखक जब हजारीबाद सेंट्रल येल में था तब उनके मन में यह विचार आया यह चीजें आई यह मूर्ते आई यह मूर्तियां आई उनकी इस याचना में कुछ ऐसा जोर था कि अंतता यह माटे की मूर्ते तयार होकर रही हाँ जेल में रहने के पिड़ते आदमियों के सजदचित्र हैं मानता हूं कला ने उन पर पच्चीकारी की है तो थोड़ा सा कलाकारी तो करना ही होगा क्योंकि उसको जब पिरोना है कहानियों में रिखा चित्र में तो यह तो रहेगा है किन्तो मैंने ऐसा नहीं होने दिया कि रंग रंग में मू मनुरंजक लगे वह क्यवल मनुरंजक के तोर पे ही ठीक ठाग लगे उसमें से मूल रिखाए गयाब नहों मूल कहानी गयाब नहों मूल चीवनी गयाब नहों मैं उसे अच्छा रसोजिया नहीं समझता जो इतना मसाला रख दे की सजी सब्जी का मूल स्वाधी नष्ट हो ज मेरी यह माटी के मूर्थे कैसे पूजा पाती है लव इस चका चौध में कैसे इन चीजों को इन चीजों को कैसे मनिता मिलती है कैसे लोग सराहते हैं यह डर तो रहा था लिखक के मन में इन्होंने कहा है किन्तो इधर इन में से कुछ जो प्रकास में आई हिंदी संसार ने उन्हें सिर आँखो पन लिया यह मेरी कलम या कला की करमात नहीं मानवता के मन में मिट्टी के परति जो स्वभाविक इसने है उसका परिड़ाम है उसने के परति में बार-बार सिर उखाता हूं और कामना करता हूं कुछ और ऐसी माटी की मूर्थे हिंदी संसार की सेवा में परिश्थित करने का स्वभाग प्राप्त करशकू यहां इन्होंने जब कहा है किस ने कहा हैassy 1946 में दिवाली के दिन इन्होंने कहा है रांवरिछ बेनिपुरी तो दोनों कतन जो पहले हमने पढ़ा और यह कतन दोनों स्री रामबे च्वेनी पूरी का है इसमें से एक दो पंक्तियां उठा के दे भी सकती है कि किस रचना के समद्ध में है और किसकी है तो आप लोगों को यह अच्छे से देखना चाहिए और इसके बाद हम क्या कर लेते हैं कि जो माटी की मूर्थे हैं उसका क्रम देख लेते हैं या कि तो अगली कड़ी में हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे एक एक कड़ी एक एक लोगों पर यह माटी की मूर्थे तो यहां तक तो आपकी हम परिच्छे होई गया होगा मतलब यहां तक परिच्छे रहेगा आपका साथ तक फिर यह लिखक है फिर पहला जब चेप्टर पर आएगा उसका नाम होगा रजिया फिर आएंगे बल्देव सिंग इसके बास सर्जु भाईया फिर चोथे पर मंगर फिर रूपा की आजी फिर देव फिर बाल गोबिन भगत यह मतलब जीवनिया है लेखक के आसपास कि उनके देखे सुनी उनके जीवन से गुजरी कही नके उनको प्रभावित की तो वह असल जिंदगी की कहानिया है असल जीवनिया है जिसको लेखक ने पीरोया है रेखा चित्र में तो आपको यह जरूर सब देखना चाहिए भावजी है परमेसर है बैजु मामा भी अस्थान पाग है जैसा कि लेखक ने कहा कि जेल में रहन आगे फिर हम देख लेते हैं जो पुस्तक के पीछे दिया गया था इसके बारे में इसी से इसी की पंक्ति से है और लेखक का परिशे भी देख लेंगे थोड़ा सा उसके बाद उनकी कृतियां भी देख लेंगे जब भी आप गाउं की ओर निकले होंगे आपने देखा मूर्ते रखी हैं माटी की मूर्ते ये मूर्ते नीमे कोई खुफसूरती है ना रंगीनी है किन्तो इनकुरूब वत्सकल मूर्तों में भी एक चीज है जैसा के हमने पढ़ा शुर्वात میں असाय दूसर हमार ध्यान नहीं गया है वह है जिन्दगी ये माटी की बणिता है मार पढ़ गए महमारी फैली फसल पर उले गिरे घर में आग लग गई यह मूरते जिंदगी के नजदी की नहीं जिंदगी में समाई हुई है रिपीट है लेकिन फिर से आप दखिएगा आप इससे नाता तोड़ नहीं पाएंगे इतना सुन्दर वाक्य है इसलिए जिंदग कि रंग रंग में मूल रिखाएं ही गायब हो जाएं मतलब रंगने में जैसे हम कोई चित्र बनाते हैं तो फिर उसको रंगते हैं तो रंगने में ऐसा ना हो कि जो मूल रिखाएं है वह ही गायब हो जाएं रिखाएं पता चलनी चाहिए मूल जीवन पता चलना चाहिए इ मसाला मसाला ही स्वाद सब्सक्राइबुद मसाला बहुत कम हो तो चलेगा कम ना रहे न जिद्रेंग को रिखांकेद करते ही बेनी पूरी जी कि ससक्त लेखने से निकली रोचक मारमिक वाज एक लेखा चेत्र यह आपके सामने है अब लेखा का देखते हैं राम्रिष बेनिपूरी का आप यहां दे सकते हैं जन्व तेश दिसंबर 1899 को हुआ बेनिपूर मुझफर नगर बिहार में हुआ इसलिए तो इनको बेनिपूरी लग गया इनके नाम के आगे राम्रिष के आगे साहित समेलन से विसारा स्वाधिन्ता सेनानी के रूप में लगभग 9 साल जेल में रहे हैं कांग्रेश सोसलिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक हैं में प्रजा सोसलिट पार्टी से विधायक चुने गए यानि कि ये विधायक भी रह चुके हैं आपसे पूछा जा सकता है कि कौन इसमें से कौन लिखक विधायक रह चुके हैं दिसमबर 1969 में पच्छा घा सत्रे दिसमबर मतलब पच्छा घात हुआ इसके बाद आपको साथ दिसमबर 1969 को निधन हो गया ठीक है 68, 68, 68, 89 सल जी है अच्छा जी है संपादित पत्र तरूड भारत किसान मेत्र गोल माल बाला किवाक कैदी लोक संग्रा कर्मबीर, योगी, जनता, तुफान, हिमाले, जनवाडी, चुन्नु मुन्नु तथा नई धारा कि ये संपादित पत्र भी इनके द्वारा ये सब रहे हैं इनके कृतियां देखते हैं क्रितियां क्या इनके चिता के फूल कहानी संग्रा है लाल तारा, माटी की मूर्ते, गेहु और गुलाब ये सब सब्ध चित्र संग्रा है यानि कि रेखा चित्रा पतितों के देश में कैदी की पत्नी ये इनके उपन्यास है सतरंगा, इंदरधनूस या ललित निबंध है, गांधी नामा, इसमिती चित्र है, नया आदमी कविताएं है, अंबपाली, नईनारी, सिताकिमा, सकुंतला, संग्मित्रा, अमर ज्योती, तथागत, सिंगल विजय, राम राज, नेत्रदान, गाउं का देवता, नया समाज, और विजेता यह सविन के नाटक है, हवा पर बंदे वाड़ी विनाय को अत्रतत्र या निबंध है, मुझे याद है, जनजीरे और दिवारे, कुछ मह, कुछ वे, यह क्या है, आत्मक अधात्मक, संसमरण है, पैरों में पंक बातकार, उड़ते चलो, उड़ते चलो, मतलब जी, बिद्यापती, लंगट सिंग, गुरुगुविन सिंग, रोजा, लग्जेंबर्ग, जैप्रकास, कालमार्स, यह सब जीवनिया है, लाल, चीन, लाल, रूस, रूसी, क्रांते, यह सब राजनीती पे लिखा गया है, इसके अलावां राजनीती में दो थे ही, आपको प फुष्तके तथा बिद्यापती पदावली और बिहारी सस्साई पर टी का भी लिखे हैं, बिहारी सस्साई और बिद्यापती पदावली पर टी का भी लिखे हैं, तो इस परकार से इनका यहां परिचे रहा, लेखक का परिचे रहा, रामेर्च्वेनिपुरी का, इस रचन सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और यहां आने वाले वीडियो प्ले लिस्ट में अन्य गद्विदावों वाले में यहां आपके सामने होगा और सभी 12 चेप्टर है तो एक एक चेप्टर आपका एक एक वीडियो के रूप में आपके सामने होगा धीरे-धीरे करके तो उसको जरूर देखेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में चाहे हिंजाए भारत